Welcome back students, Vishal Gupta आपका टीचर। कैसे हो आप सब स्टूडेंट्स? इस वीडियो में मैं आपको क्लास ट्वेल्व सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का जो हमारा चैप्टर चल रहा है cash flow statement का, उसका सोल्यूशन कराने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का from the book of T S Grewal. Guys ये रहा थर्टी फोर क्वेश्चन की स्टेटमेंट। इसमें लिखा हुआ है कि find from the following extracts of the balance sheets calculate cash flow from financing activities. ठीक है जी, ये इक्विटी शेयर कैपिटल है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, सिक्योरिटी प्रीमियम है, डिबेंचर्स हैं और नीचे ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, हम एक एक करके पढ़ते जाते हैं। बट सबसे पहले जो ध्यान देने वाली चीज़ है कि वो दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बीस मीन्स करंट ईयर ये है, प्रीवियस ईयर ये है। अब वो कह रहा है कि इक्विटी शेयर्स जो इशू हुए हैं वो लास्ट डेट को हुए हैं। इंटरम डिविडेंड पंद्रह परसेंट पे करना है इक्विटी शेयर्स पे, तो जाहिर है फिर वो ओपनिंग बैलेंस पे करना है। प्रेफरेंस शेयर्स रिडीम कब हुए हैं बेटा? प्रेफरेंस शेयर रिडीम हुए इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को और प्रीमियम पाँच percent. Premium payable to debited to P and L account में किया हुआ उन्होंने। इसका मतलब जो रिडम्पशन के बाद जो हमें रिडम्पशन तो लास्ट डेट को हुई है ना बेटा, उसकी रिडम्पशन कब हुई है? लास्ट डेट को, तो हमें ओपनिंग बैलेंस पे ही उनको फिर प्रीमियम देना है। ठीक है गाइज, चलिए उसके बाद है बारह परसेंट डिबेंचर्स भी कब इशू हुए हैं? लास्ट डेट को। ठीक है, तो इसका मतलब इसका भी जो इंटरेस्ट है वो ओपनिंग बैलेंस पे देना है। गाइस क्योंकि ये लास्ट डेट को ही इशू या रिडीम हो रहे हैं, जितनी भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, तो इंटरेस्ट या डिविडेंड जो भी होगा वो ओपनिंग बैलेंस पे कैलकुलेट होगा। ठीक है बच्चे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इजी क्वेश्चन है, इसकी फॉर्मेट बना लेते हैं हम। ओके जी, यहाँ पे सिंपल सा फॉर्मेट बन जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का। ये रहा इसका फॉर्मेट और यहाँ हम लिखेंगे cash flow from financing activities. Question number thirty four तो हमें पता ही है, ये है, यहाँ लिख लो cash flow from financing activities. ठीक है गाइस, तो यहाँ आ जाएगा cash flow from in financing, sorry financing activities. ठीक है जी, और यहाँ पे आ जाएगा cash used in financing activities. ठीक है जी, तो बेटा इसको हम एक चीज़ और भी लिख सकते हैं अपने रेफरेंस के लिए, इन, ये इनफ्लो हो जाएगा, ये आउटफ्लो हो जाएगा। ठीक है जी, तो मतलब ये प्लस की फिगर्स आ जाएंगी, ये माइनस की फिगर आ जाएंगी। तो सबसे पहले मैं देख रहा हूँ इक्विटी शेयर। इक्विटी शेयर में हमें क्या हो रहा है बेटे, एक लाख पच्चीस हज़ार का बढ़ रहा है, तो यहाँ लिखेंगे proceeds from equity shares. Issue है ना इक्विटी शेयर्स, वो कितना आ गया, एक लाख पच्चीस हज़ार का। उसके बाद वो क्या कह रहा है कि दस परसेंट जो प्रेफरेंस शेयर्स हैं वो हमें रिडीम किए हैं ना बेटा लास्ट डेट को, तो यहाँ आ जाएंगे रिडम्पशन Of ten percent preference shares, ठीक है जी, और वो कितना है, डेढ़ लाख का। और उसमें आपको क्या करना है, कितना परसेंट प्रीमियम वो कह रहा है पाँच परसेंट, तो डेढ़ लाख का पाँच परसेंट प्रीमियम कितना, पचहत्तर सौ हो गया। डेढ़ लाख का पाँच परसेंट प्रीमियम कितना आ गया बेटा, पचहत्तर सौ, तो यहाँ पचहत्तर सौ आपने ऐड कर देना है, ठीक है जी। तो ये आ गया एक लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ, एक लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ ये रिडम्पशन हुआ। सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व भी बढ़ रहा है, तो यहाँ पे लिख देंगे इंक्रीज, क्योंकि इक्विटी शेयर्स सिक्योरिटी प्रीमियम पे आए हैं ना, इसलिए वो भी बढ़ गया। Increase in <clears throat> security premium reserve, आप चाहो तो आप इसी फिगर में भी ऐड करके दिखा सकते थे, लेकिन मैं अलग से दिखा रहा हूँ, या, या अगेन एक लाख पच्चीस हज़ार, क्योंकि ये दोनों इकट्ठे ही आते हैं ना पैसा बेटा, ठीक है। और बारह परसेंट डिबेंचर्स हमने क्या किए हैं, अगेन इशू हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा proceeds from issue of debentures, और वो कितना गाइस, एक लाख का, ठीक है जी। ये कितना आ गया गाइस, एक लाख का आ गया। और उसके बाद हमें नीचे देखो सेकंड एडजस्टमेंट में हमें क्या करना है, interim dividend paid, interim dividend on equity, ठीक है जी, शेयर्स, और वो नेचुरली ओपनिंग बैलेंस पे कैलकुलेट करना है। ओपनिंग बैलेंस कितना है, चार लाख, चार लाख का कितना कैलकुलेट करेंगे बेटे, पंद्रह परसेंट, चार लाख का पंद्रह परसेंट आ गया साठ हजार, ठीक है जी। उसके बाद प्रेफरेंस का डिविडेंड देना है, ten percent dividend on preference shares, वो कितना है, साढ़े पाँच लाख पे कैलकुलेट करेंगे ना बेटा, साढ़े पाँच लाख पे दस परसेंट, तो वो कितना आ जाएगा गाइस, पचपन हज़ार, ठीक है बच्चे। उसके बाद है डिविडेंड, डिविडेंड कितना बेटा है, बारह परसेंट डिबेंचर्स पे और तीन लाख का बारह परसेंट इंटरेस्ट देना है ना उस पर बेटा, डिबेंचर्स पे twelve percent interest on debentures. Opening balance कितना गाइस, तीन लाख का इंटू बारह परसेंट, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड ही आ गया। तो अब हम इसका टोटल कर लेते हैं दोनों का, तो देखते हैं क्या बैलेंस आता है। ये आ गया ऊपर एक सौ पच्चीस जमा एक सौ पच्चीस, एक लाख पच्चीस हज़ार जमा एक लाख पच्चीस हज़ार जमा एक लाख, ये आ गया साढ़े तीन लाख। ये कितना आ गया गाइस, साढ़े तीन लाख। तो अब इसमें से हमें आउटफ्लो माइनस करना, अब इसका टोटल करेंगे, ये साढ़े तीन लाख आ गया ना गाइस, मैंने इसका टोटल ये साढ़े तीन लाख लिख लिया। अब इसका टोटल करेंगे one lakh fifty seven thousand five hundred plus sixty thousand plus fifty five thousand plus thirty six thousand और ठीक है जी, एक लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ जमा साठ हज़ार जमा पचपन हज़ार जमा छत्तीस हज़ार, ये बन जाएगा तीन लाख आठ हज़ार पाँच सौ। ठीक है जी, और उसमें से माइनस करना है साढ़े तीन लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ, इसमें क्या है इकतालीस हज़ार पाँच सौ cash used in financing activities. तो यही आपका आंसर है कैश यूज्ड। ठीक है जी, तो सिंपल क्वेश्चन था, एक बार ये आप देख लीजिए। ठीक है, मैं सारा क्वेश्चन आपको दोबारा दिखा देता हूँ। बस याद रखिए कि जो भी डिबेंचर का ब्याज था या प्रेफरेंस शेयर्स का डिविडेंड था वो ओपनिंग बैलेंस पे कैलकुलेट करना है, क्योंकि उसने बताया है कि जो रिडम्पशन या इशू हुआ है वो लास्ट डेट को हुआ है, और इंटरिम डिविडेंड भी हमने ओपनिंग बैलेंस पे ही कैलकुलेट करना था। ठीक है गाइस, तो इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके अपना कोर्स कंप्लीट करते रहिए। ओके जी, डन।